दोस्तों किसी भी इंफॉर्मेशन को सर्च करने के लिए हम लोग गूगल का यूज तो करते हैं लेकिन ऐसे में कि आप लोगो पता है कि गूगल यहने खुद एक वेबसाइट इतनी सारी वेबसाइट के डेटा कैसे पता लगा लेता है तो जी हैं दोस्तों आज किस वीडिय मैं मैं आपको बताने वाला हूं गूगल सर्च इंजन कैसे काम करता है तो नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है संजूर और आप देखरें हैं डिश्टर संजूर दोस्तों करें वीडियो अच्छी लेगे तो प्ली चैनल सब्सक्राइब कीज़ेगा वीडियो को लाइक कीज़े तो यह जो वेबसाइट के लिश्ट है गूगल कैसे बनाता है तो दोस्तों इसके लिए गूगल अपनी खुद के अल्गोर्टिम यूज करता है साथ-साथ में अपना खुद का प्रोग्राम यूज करता है जिसको हम लोग बोल सकते हैं स्पाइडर या कह लिजिए रोबोर या क्या लिजिए क्रॉलर तो यह जो गूगल का इस्पाइडर आपकी पूरी वेबसाइट को स्काइन करता है या क्या लिजिए आपके पूरी वेबसाइट में पूरा स्काइन करता है और साथ-साथ में देखता है कि उस वेबसाइट में कितने हाइपर लिंक्स हैं और वह hyperlink और कितनी website से link हो रहे हैं तो यह सब पूरा analysis करके यह जो spider है आपकी पूरी website को गूगल के database में index करा देता है दोस्तों इस process को एक example की तो समझते हैं मालेजे किसी ने Google के उपर एक type की query नरेंद मोदी हाई तो Google क्या करेगा अपने database में जाएगा और देखेगा कितनी website वहां पे index में पहले से उस website के title में keyword आ रहा है कि नहीं आ रहा है उस website description में keyword है कि नहीं है उस website की viral में keyword आ रहा है कि न कि लिए यह keyword कितनी बार उसमें repeat हुआ है कि लिए कोई आगर article rank कर रहा है तो उस website में कितनी बार वह keyword है कितनी बार repeat हुआ है तो यह सब सारे parameter देखने के बाद गाईज यह जो Google है आपको top 10 result first page पे दिखाता है दोस्तों information के लिए चाहिए और बताना चाहूंगा आप लोग पर है ऐसा बिल्कुल भी नहीं है इंटरनेट का सिर्फ हम लोग 4% पार्ट ही access कर सकते हैं बाकि जो 96% है दोस्तों और deep web और dark web का पार्ट होता है जो कि हम लोग access नहीं कर सकते हैं तो यही बताना चाहरा था कि जो 4% पार्ट है वही सिर्फ हम लोग को दिखता है इस फाइल के अंदर उस पेज के आप लोग लिंक दे सकते हैं जिसको आप लोग इंडेक्स नहीं कराना चाहते हैं और इस फाइल को आप लोग अपने website के backend में अगर अप्लोड कर देखते हैं तो जो यह लिंक से सारी जिसको आप लोग रोबोट.tsd फाइल में दिये हैं त पहले के जवाने में आप लोग कुछ भी information गूगल पर टाइप करते थे तो उसकी information होती थी बीना website पर आप लोग को नहीं मिलती थी और आज के जवाने में ऐसा होगा कि अगर आप लोग कुछ भी गूगल पर टाइप करते हैं तो टॉप पर ही उसकी रिजल्स दिखने गूमा फिराके बोलें तो गूगल आज के जवाने बहुत ही एडवांस हो चुका है या ऐसा बोलें कि गूगल को हम लोग नहीं चला रहा है बलकि गूगर हम लोग को चला रहा है मैं ऐसा इसलिए बोलना हूँ ताकि मान लिजे अगर आप लोग कोई टिकर देखते हैं आज के जवाने में उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आप लोग को बहुत अच्छी लिए हुई अगर वीडियो अच्छी लिए प्लीज चैनल सब्स्क्राइब कीजिए का वीडियो को लाइक कीजिएगा बगल में दिए नोटिफिक्स को जरूर प्लिस कीजिएगा और कोई है है हुई हुई है अपिजिए Standards